हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको गूगल पे में एक्शन रिक्वायर की problem आ रही है और आपको आपका अकाउंट एक्टिवेट नहीं हो रहा, यूपीआई आपकी एक्टिवेट नहीं हो रही, तो आप इस problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये problem आपको आती क्यों है? आपने या तो गूगल पे को पहले डिलीट कर दिया था या आप गूगल पे को किसी और मोबाइल में, नए मोबाइल में चलाने लगे हैं, तभी ये problem आती है। और ये देखिए, मैं गूगल पे को ये ओपन कर रहा हूँ और जो भी मेरा पासवर्ड है मैंने लगा दिया। और जैसे ही आप ये गूगल पे को ओपन करेंगे, आपके सामने ये ऐसा ऑप्शन आएगा और जो भी परमिशन है वो परमिशन अलाउ कर दीजिए और ये रिस्टोर अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए। और उसके बाद ये मेरे गूगल पे में चार बैंक ऐड हैं। ये मेरे को एक्शन रिक्वायर्ड का ऑप्शन आया हुआ है यहाँ पर। ये जैसे ही आप ये एक्शन रिक्वायर्ड पर क्लिक करेंगे, किसी किसी को problem आ जाती है कि उनका बैंक अकाउंट एक्टिवेट नहीं होता और अगर वो यहाँ से इसको रिमूव भी करें तो वो रिमूव भी नहीं होता। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जैसे मैं एक्टिवेट पर क्लिक करूँगा, जो भी परमिशन है वो परमिशन अलाउ कर दीजिए और ये ग्रांट पर क्लिक कर दीजिए, ग्रांट, और अपना बैंक वाला सिम चूज़ करके ये कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए और जो भी परमिशन है वो परमिशन अलाउ कर दीजिए। और ये देखिए, ये किसी किसी को ये एरर आ जाता है could not register का, और किसी किसी को आ जाता है can not send SMS. ये दोनों ही problem का सोल्यूशन मैं आपको बताऊंगा कि ये एरर आपको क्यों आता है और आप इस अपनी इस problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। और ये देखिए, ये आप अगर अपना अकाउंट रिमूव भी करेंगे तो रिमूव भी नहीं होगा, तब भी आपको एरर आ जाएगा could not send SMS का। जो भी मैं आपको सेटअप बताऊंगा वो आप स्टेप कर लीजिए, उसके बाद आपकी गूगल पे में आपकी ये problem सॉल्व हो जाएगी। आपका बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर वाला सिम में बैलेंस होना ही चाहिए और वो सिम एक्टिवेट होना चाहिए। उसमें आउटगोइंग, इनकमिंग और मैसेजिंग की सेवा एक्टिव होनी चाहिए।
अगर वो नहीं है तो भी आपको गूगल पे में problem आएगी। और जब भी आपको ये बैंक वाला सिम चूज़ कर, ये सिम चूज़ करने का ऑप्शन आए तो आप अपना बैंक वाला सिम चूज़ करके ही कंटिन्यू पे क्लिक करें। और जब आप जिस टाइम आप गूगल पे में अपने बैंक को एक्टिवेट करते हैं, आपके मोबाइल में भी एक मैसेज आता है। ये ऐसे मैसेज आता है, ऐसे आता है यूपीआई लिखकर। ये देखिए, ये मैं अपने स्टेट बैंक को कर रहा था तो ये मेरा आ गया। ये ऐसे ही एक मैसेज आता है, वो भी आप अपने मोबाइल में चेक कर लेना। वो भी आप अपने मोबाइल में चेक कर लेना कि ये मैसेज आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा। और ये देखिए, ये मेरा मैसेज यहाँ पर ये फेल दिखा रहा है। ये गूगल पे में जब हम अपने बैंक को एक्टिवेट करते हैं तो हमको एक मैसेज आता है और हमारे उसी बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर से एक मैसेज गूगल पे को जाता है, तभी जाके हमारा बैंक गूगल पे में ऐड होता है। ये मेरा मैसेज यहाँ पर ये देखिए फेल दिखा रहा है, इसीलिए मेरा वहाँ पर ये मेरा बैंक अकाउंट एक्टिवेट नहीं हो रहा था। आपके आपके मोबाइल में ये मैसेज भी आना ही चाहिए। अगर ये मैसेज नहीं आ रहा, ये ऐसे मैसेज नहीं आ रहा यूपीआई करके, तो आपका जो बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर है या तो वो एक्टिव नहीं होगा, उसमें रिचार्ज ख़त्म हो गया होगा। कई बार क्या होता है, जैसे ये मेरे इस मोबाइल में दो सिम हैं, एक एयरटेल का और एक वोडाफोन का। मेरा बैंक में रजिस्टर वोडाफोन का है, लेकिन मेरा जो इंटरनेट चल रहा है वो एयरटेल से चल रहा है और मेरे को इनकमिंग, आउटगोइंग और मैसेजिंग की सेवा मेरी एयरटेल में है, लेकिन मेरा वोडाफोन में कुछ भी नहीं है। तब भी ये problem आ जाती है कि आपका जो बैंक वाला सिम है वो एक्टिव होना चाहिए, उसमें आउटगोइंग, इनकमिंग और मैसेजिंग की सेवा होनी ही चाहिए। और ये मैसेज अगर आपको आ रहा है लेकिन ये फेल दिखा रहा है तो इसका कारण एक S M S C centre number भी होता है। अगर वो आपके मोबाइल में सही से अपडेट नहीं है तो भी ये problem आती है कि ये आपका मैसेज यहाँ से ये सेंड नहीं होता और गूगल पे में आपको problem आ जाती है। ये S M S C number के लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो वीडियो आप देख लेना, उससे आपकी ये problem भी सॉल्व हो जाएगी। और ये सारी जो सेटिंग है ये सही करने के बाद, ये सारे स्टेप फॉलो करने के बाद भी अगर आपको आपका बैंक अकाउंट गूगल पे में एक्टिवेट नहीं होता तो आप क्या करना, एक बार गूगल पे को क्लियर डाटा कर देना या गूगल पे को डिलीट करके फिर से इंस्टॉल करके करना, आपकी ये problem सॉल्व हो जाएगी। और आपको मैं एक और अब भी बता देता हूँ, कई बार ये फिर भी एक्टिव नहीं होता, हमारी गूगल पे में इंटरनेट की स्पीड ही स्लो हो जाती है। इसके लिए आप क्या करना, आप अपने मोबाइल को वाईफाई से भी कनेक्ट कर लेना और अपने उसी सिम का जो आपका बैंक में रजिस्टर है उसका डाटा ऑन कर लेना, उसके बाद करना, ये आपका बैंक अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। ये मैंने एक अकाउंट ऐसे ही किया था, इसलिए मैंने ये आपको ये भी बता दिया। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।